सक्षमता परीक्षा देकर के भले ही राज्यकर्मी का दर्जा पा गए हों bihar के नियोजित शिक्षक, लेकिन उनका पावर कट कर दिया गया है। अब इन नियोजित शिक्षकों को बीपीएससी के मास्टर साहब लोग के अंडर काम करना होगा। नमस्कार, आप देख रहे हैं news4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। bihar में शिक्षा विभाग द्वारा और खासकर बीपीएससी द्वारा लगातार बम्पर बहालियां निकाली जा रही है, परीक्षाएं ली जा रही है और bihar में शिक्षकों की मानो बल्ले बल्ले हो गई है। लेकिन अब जितने भी तमाम नियोजित शिक्षक थे जिन्हें राज्यकर्मी बनना था, उन्होंने सक्षमता परीक्षा तो दे दिया और राज्यकर्मी भी बन गया, राज्यकर्मी का दर्जा भी उन्हें मिल गया, लेकिन नीतीश सरकार ने उनका पावर कट कर दिया है। कट ऐसे कि तमाम नियोजित शिक्षकों को अब bihar में बीपीएससी वाले मास्टर साहब के अंदर काम करना होगा। bihar सरकार ने एक बड़ा फैसला लेते हुए स्कूलों में प्रधानाध्यापक पद पर नियुक्ति के लिए नया नियम लागू किया है। इस नए आदेश के मुताबिक अब नियोजित शिक्षकों की तुलना में बीपीएससी से नियुक्त शिक्षकों को प्राथमिकता दी जाएगी। यानी अगर किसी स्कूल में बीपीएससी शिक्षक है तो प्रभारी प्रधानाध्यापकों के पद पर उन्हें ही नियुक्त किया जाएगा। ये फैसला राज्य के शिक्षा विभाग द्वारा जारी एक पत्र के जरिए किया गया है। इस पत्र में सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों को प्रभारी प्रधानाध्यापकों की नियुक्ति को लेकर दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। बता दें तो पत्र में साफ तौर पर बताया गया है कि किसी भी स्कूल में अगर स्थायी प्रधानाध्यापक नहीं है तो पुराने वेतनमान वाले शिक्षक को ही प्रभारी प्रधानाध्यापक बनाया जाएगा। अगर उस स्कूल में पुराने वेतनमान वाले एक से अधिक शिक्षक हैं तो जो शिक्षक सबसे वरिष्ठ होंगे उन्हें ही प्रभारी प्रधानाध्यापक का प्रभार। सरकार के इस नए नियम के नियोजित शिक्षकों के लिए एक नई चुनौती पेश कर दी गई है। नए नियम के मुताबिक नियोजित शिक्षकों को प्रभारी प्रधानाध्यापक के पद से नियुक्त नहीं किया जाएगा। अगर उस स्कूल में बीपीएससी से नियुक्त शिक्षक पद स्थापित हैं तो उन्हें ही प्रभारी हेडमास्टर बनाया जाएगा। ये नियम उन स्कूलों पर भी लागू होगा जहां पुराने वेतनमान वाले कोई शिक्षक नहीं है। ऐसे में अगर स्कूल में बीपीएससी से नियुक्त कोई शिक्षक है तो उन्हें ही प्रभारी प्रधानाध्यापक बनाया जाएगा। नियोजित शिक्षकों को प्रभारी हेडमास्टर का पद तभी सौंपा जाएगा जब उस स्कूल में न तो पुराने वेतनमान वाले कोई शिक्षक है और न ही बीपीएससी से नियुक्त कोई शिक्षक है। तो देखिए, bihar में भले ही नियोजित शिक्षक राज्यकर्मी का दर्जा तो पा गए, लेकिन उनके पावर को कट कर दिया गया है, उन्हें कोई बड़ा पोस्ट नहीं दिया जाएगा। यानी जिस स्कूल में एक नियोजित शिक्षक भी है, बीपीएससी से पास आउट शिक्षक भी है, तो बीपीएससी से पास आउट जो शिक्षक है उसे प्रभारी हेडमास्टर बनाया जाएगा, न कि उस नियोजित शिक्षक को। और नियोजित शिक्षक तभी प्रभारी हेडमास्टर के पद पर बैठ सकेंगे जब उस स्कूल में न ही कोई पुराने वेतनमान वाले शिक्षक हो और न ही बीपीएससी के कोई मास्टर साहब हो। तो देखिए, nitish kumar ने अब नियोजित शिक्षकों को लेकर के ये बड़ा फैसला bihar में लागू कर दिया है। फिलहाल इस अपडेट में बस इतना ही। आप देखते रहे news4Nation.